गुरुग्राम न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल डबाएं ताकि कोई ख़बर रहना जाए नमस्कार आपका स्वागत है गुरुग्राम न्यूज में जहां हम दिखाते हैं ख़बरें सिर्फ आपके शहर की आपको याद होगा आज से तकरीवन तीन साल पहले गुरुग्राम के एक निजी विद्याले में एक साथ साल के मासुम की बड़ी बेरहमी से हत्या कर दी गई उस केस ने काफी सुर्खिया बटोरी बड़े-बड़े मीडिया चैनल्स ने अख़बारों ने उस खबर को प्रमुकता से दिखाया और जनता के प्रेशर के बाद हर्याणा सरकार को उस केस को CBI को ट्रांसफर करना पड़ा लेकिन आज तीन साल चार महें बीच जाने के बाद भी वो माता पिता उस बच्चे के आज भी इनसाफ के लिए कोट के चक्कर काट रहे है इस पूरे केस में अब क्या चल रहा है वो सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे और बात करेंगे उस मासूम बच्चे जिसका कालपनिक नाम दिया गया है प्रिंस एक जानकारी ओर देदू कि इस पूरी खबर में हम ना तो उस म्रतक बच्चे का असली नाम बताएंगे ना जो अक्यूजड है उसका नाम बताएंगे और ना ही जो स्कूल है उसका नाम हम बता सकते हैं क्योंकि माननी आदालत के ये आदेश थे कि इस केस में कोई इफेक्ट ना पड़े इसलिए इन तीनों के नाम कालपनिक तौर पर इस्तमाल किया जा सकते हैं जिसमें जो मासूम बच्चा था 7 साल का जिसकी जान गई उसका नाम प्रिंस इस्तमाल किया जाएगा जो अक्यू पाता जी जियोती ठाकुर उनसे हम बात करते हैं बरुन जी सबसे पहले सवाल यही कि आज की तारिख में अगर देखें तीन साल चार महिने से ज्यादा का समय हो चुका है तो यह केस अभी किस मोड पर है क्या कुछ कारवाई इसमें चल रही है अभी मामले में ट्राइल सु जिसमें चार पोलिस वालों को आरूपी बनाया गया है गलत इंवस्टिकेशन करने के लिए हलांकि जो जोवेनाईल है उसको जेजेबी सेशन्स कोट ने एडल्ट के तौर पर उस पर ट्राइल चलाया जाने की अनुमती दे दी थी लेकिन हाई कोट के एक एक और के कारण व इस मामले को हमने दो हजार एठार में मानलिया सरवोची अदालत के सामें चनौती दी थी जो उन्होंने उस याचिका पर सुनवाई करने के लिए नोटिस इसू कर दिया था और कहा था कि जब तक इस मामले की सुनवाई हम नहीं कर लेते हम किसी नतीजे पर नहीं पहुंच में अभी दो जगहों पर मुखिता यह चल रहा है एक तो मानिया सरवोची सुप्रीम कोट में है जिन्हें यह डिसाइड करना है कि जुवेनाईल को जो हाई को का ओर्डर था कि दुवारा से सेस्स्मेंट की जाए जुवेनाईल की उस पर कि ओर हाई को ठीक है या गलत है त उसके अनुसार ही ट्राइल दिसाइड होगा कि उसकी ट्राइल फिल लेती पन्षख प्रइवारा चलेगी पंच्च कुला अधालत में चलेगी जेजी वी गुरूगराम में चलेगे तो मुखिताय यह मामला सुप्रीम कोट में है और दूस्रा पक्ष जो इस secon ढुए जिस की जिसकी वज़द से वहां पे वो मामला अभी पहंड़ी है आठ सप्टमबर 2017 को यह घटना हुई और घटना होने की सूचना जैसे ही आप लोगों को लगी आप अस्पताल में थे मुझे अभी भी याद है कि जब आप से हम इंटर्वी करें थे तो आपने पहला लग्ज यह करना बात सही भी निकली तो क्या आप लगता है कि CBI के पास केस जाने के बाद भी इतना समय लग जाना अभी तो ट्राइल भी शुरू नहीं हुआ है हालाकि CBI की जो इन्वेस्टिकेशन थी और CBI ने जिस पूर्ति से इन्वेस्टिकेशन की जैसे आरोपी को निकाल के ला तो इन्वेस्टिकेशन CBI के पास जाने से एक तो यह ठीक हुआ लेकिन वहीं दूसरी तरफ यह मामला बहुत लंबा CBI की तरफ से आया हलांकि जो आरोपी है मुख्य आरोपी जो इनाईल है उसकी चार्ट सीट तो उन्होंने बहुत चल्दी ही 90 दिन के अंदर पाई करती लेकिन सप्लिमेंटरी चार्ट सीट आने में तकरीबन तीन साल का समय लगा है एक वहां डिले हुआ और दूसरा अपने हां का जो जुडीशल प्रोसेस है जो चार लेवल की जुडीशल प्रोसेस है उसमें यह मामला कई तरह के दाव पेंचो में पहसा हुआ है जिसकी वज जल से जल जस्टिस हो वह कही न कहीं अभी तक फरस्टेटेट है और हमें उमीद थी कि छे महीने के अंदर अंदर इसमें ट्राइल ख़तम हो जाएगा बट वह आज भी कोट के अचारिशलों के बीच में जोग रहा है तो क्या अभी उमीद है कि इनसाफ हमें मिलेगा जो मतलब होना चाहिए मतलब जस्टिस होगा इस मैटर में लेकिन दूसरी तरफ अगर समय को लेके कहें तो मन में बहुत सारी आसंका हैं कि पता नहीं कितने और दिनों तक हमें कोट कचरी के चक्कर लगाने परेंगे नहीं के लिए तो क्या आपको लगता है कि जो जो लापरवाहियां की उसकी वएसे केसी दना लंबा जा रहा है कि गुडगाओं पुलेस अगर उस समय में धंग से इंवेस्टिकेशन करती और इमानदारी से अगर इंवेस्टिकेशन करती तो सायद यह मामला CBI को जाने की जरूरत पी नहीं परती जो उन्होंने तेजी दिखाई कि उसी दिन सेम डे केस को क्रैक करने का दावा किया साथ दिन के अंदर चार्ट सीट पेस करने का दावा किया लेकिन जो उन्होंने उसके पीछे तर्क दिये थे जो आरोपी को क्यों किया वो जो थिए थी वो हमें कभी भी आज तक ली पुलेस की तियोरी डाइज सकते हैं अब यह लगता है कि जैसे वह एक पहले से प्रिपिरटिडड पहले से स्क्रिप्टिड मतड़ एक्शन था पुलिस का और पोलिस सब कुछ पहले से टियार करके बैठी हुई थी किस तरह हमें tell केस को close करना है अर जो लोगों में आक्रो शेर से उसका में कैसे तुरंट निप्टा देना है तो बैसिकली मुझे लगता है कि गुर्गाउपुले जरूर किसी ना किसी इंफ्लूएंस में थी और बहुत मतलब सुनियोजित तरीके से जिसको बोल सकते हैं उन्होंने अपनी एक कहानी गड़ी और उसको सामने पेस कर दिया था तो हमारे साथ प्रिंस की माता जी भी है जियोती उनके दिल पर क्या बीचती होगी कि एक मासूम सा बच्चा जो उनके लिए कविताय लिखता था आपको यादिलादू की 2017 में जब यह घटना हुई थी तो हमने इस खबर को मैंने दूसरे चनल के लिए कवर किया था एक एक पहलू से हम इससे होकर गुजरे थे और बड़ा ही उस समय जो कविताय सामने आई थी प्रिंस की बड़ी ही मारमिक कविताय थी दिल भर देने वाली थी आज जोती जी है उनकी माता जी हमारे साथ जोती जी उमीद है कि बच्चे को इंसाफ मिल पाएगा कैसे आप अभी तक उस लम्हे को सोचते हैं हम तो उमीद सही हम तो आज भी उमीद सही दी रहे कि मेरे पच्चे के साथ जो हुआ है साथ उसको इंसाफ मिले तभी उसको शांती मिले था और इसी उमीद से हम अभी तक जी भी रहें और लड़ भी रहें कि साथ कहीं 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 न कहीं मेरा बच्चा गलत तो नहीं था और उसको इंसाफ मिल जाए बच्चे की आद आती है बोड़ी अपना बच्चा कभी भूला जाता है इसा कोई एक दिन नहीं होता है जब आप उस बच्चे को याद नहीं करते हैं उसके बारे में बात नहीं होती है लगता है कि असली गुनागार को उसके अंजाम तक पहुंचाया जाएगा उमीद है आपको इतना लंबा समय बीच गया जब ये मामला आया ये घटना हुई तो मन में ये था कि जब भारत की जंता का सपोर्ट मिल रहा था मीडिया सारा आपके लिए खड़ा था बहुत से लोग ये डिमांड करे थे कि जल से जल फास्ट एक कोट बनाया जाए सजा दी जाए एक लंबा समय बीच गया यादे थोड़ी थोड़ी धुनली हो जाती है हर किसी की लेकिन आज भी आप अपने बच्चे को याद करते हुआ आखे नम हो गई तो लगता है कि जल से जल इंसाफ मिलेगा उमीद है कहीं आपको हम उमीद तो लगा के रखे हैं इसलिए आज इतने दिन भी हो गए है तब भी परिशानिया तो बहुत हैं लेकिन फिर भी बस यह लगता है कि नहीं उसको इंसाफ दिलाना है और अपने नय पालिका पर भी बस इसी आस से हम लोग उनकी तरफ देखते हैं कि जिस तरीके का यह घटना था और ऐसे घटने में भी घटना में भी अगर इंसाफ ना मिले तो लोगों का विश्वास उठी जाएगा अच्छा मेरी बरुंजे से बात हो रही थी तो उनका कहना था कि हम यह घर छोड़ कर कभी नहीं जाना चाहेंगे सर ऐसा है कि जब मेरा बीटा 23 साल का था तो हम इस घर में जा भी आयो में इस घर में उसका दोड़ना उसका खेलना उसकी हर चीजह है हम तो यहीं चाहेंगे कि जब तक जीए इस घर में ही रहे ताकि हर सब वो चीज हम लोगों कि कोई याद आता रही बरुन जी एक छोटी बच्ची है आपकी दिन्सकी बड़ी बहन और आप दिन में ड्यूटी पर चले जाते हैं तो सारा सम्हालना कोट में भी केश चल रहा है तारीखे लगती होंगी तो कैसे मैनेज कर पा रहे हैं यह सारा सब देखिए हलाकि एक जेनरल लोवर फिटल फ्या इतिस से दाइदीत सब्सु बढऄ आपको, तो मैं पिछले इन तीन सालों में कहीं भी नहीं गया हूं मतलब किसी भी कोई पारि वारी गैदर हिश्तरिइग से ईसे इन तीन सालों में अगर मैं देखू तो मैं अकसर हां कोट कुट को क्यों इसे हित लेखा दिंगर का ही श तो बहुत मुस्किल है बट दूसरी तरफ यह है कि हम एज़ पैरेंट एज़ फादर जो एक मेरा साथ साल का बहुत निर्दोस इनोसेंट सा बच्चा था जिसको की मतलब कल्पना नहीं की जा सकती कि उसने किस पेन मस्तव को बियर किया क्या दर्द हुआ हो तो उसको जस्टि इस से पीछे अट गया तो मैं कहीं ना कहीं अपने आपको भी माफ नहीं कर पाऊँगा कि एक फादर होने के बावजूद एक जहां पर आप बोलिए साथ साल के बच्चे की कोई समझ नहीं हो सकता कुछ नहीं हो सकता अगर उस इनोसेंट के साथ इस तरह की बरबरता हुई और किसी भी की मथ पेड़ना चाहिए जैसे ये घटना सकूल प्रैमिसिस में हुई बातरूम में ये घटना हुई तो कहीं कहीं स्कूल की जिम्मेवारी भी बनती थी बिलकुर अब C-VIA जाच में क्या स्कूल के खिलाफ कोई कि बात कही गई कोई वावज की तरफ से है अब कि बेसक इस मतलब मर्डर से स्कूल का कोई डारेक्ट लिंक नहीं निकला हो जो कि हमें स्टार्टिंग में लगता था कि स्कूल की तरफ से भी कोई रीजन हो सकता है कोई ड्रग्स का मामला हो सकता है किसी जैसा की स्कूल है टीचर, स्टुडेंट बहुत सारे हैं तो किसी कोई एक ऐसा इशू हो सकता है जिसकी वज़र से हर्ट्या की गई लेकिन जैसे जांच बढ़ी आगे सीबियाई ने जांच की और इनिस्टिकेशन की तो वह सामने आ गई तो वह वाला पार्ट तो क्लियर है लेकिन अगर आप कहें कि स्कूल की लापरवाही तो हां हम बिलकुल मान आप इसकूल की लापरवाही ती क्योंकि अस धट्टना के इन्वेस्टिकेशन के दौरान जो लापरवाहियां स्कूल की तरब से नहीं होनी चाहिए जो बैवस्थाय में होनी चाहिए बच्यों की सुड़क्षा को लेकिए उसमें बहुत सारी खामिया भी सामने आएं और अगर आप investigation chart seat को अच्छे से study करेंगे, तो जो ROP है, जिसको CBI ने ROP बनाया है, उसने कई मौकों पे पहले भी इस तरह के indication दी है, दी थी, कि वो exam और PTM से बचने के लिए किसी भी तरह का extreme step ले सकता है, जो कि सायद कहीं न कहीं, माल दीजे, मैं कहता हूँ, पूरे रूप से में था, वहाँ के teachers, वहाँ के management के भी knowledge में था, और उनके students की भी knowledge में था, और जिसको कभी भी किसी ने seriously नहीं गिया, जिसका नतीजा हुआ कि उसकी हिम्मत बरती गई, और आज उसने जो किया, जिसकी हमने अपना बच्चा खोया है, उगटना हुई, तो मैं जरूर यह चा के खिलाब, उसके लिए CVI को उनको भी चार्सी करना चाहिए था, कोट में क्या भी decide हो पाया कि जो case है, वो JGB के पास चलेगा, या फिर जो उसको as a adult मान के case चलाया जाएगा, और कितनी बार जमाने उसके परिजन अभी तक लगा चुके हैं, यह मामला जो आपका adult और juvenile वा सायद, जल्द ही जल से उस पर सुनवाई हो, हम तो यही चाहेंगे, जल से जल सुनवाई हो, उसमें फैसला आए, ताकि आगे की प्रकेडिया चले, दूसरी तरफ, जो पंचकुला अदालत में CVI की supplementary charge seat है, उसमें भी सरकार पांच महिने से sanctioning को लेके चुप बैठी हुई जिस पे पिछली डेट पे मुसीबिया या दालत के जो जज हैं, अमरिंदर सिंग हैं, उन्होंने काफी मतलब strict language में पूरा order पास किया है, जिसमें उन्होंने कई तरह के सब दिस्तमाल के हैं सरकार के लिए, और कहा है कि 22 तारीक को आने वाली डेट पे सरकार या तो उस पे क्यों कुमकरन की तरह सेंक्सिन को लेकर पे सोई हुई हैं, तो अगर आज की स्थिति पूछें, तो दोनों ही जगह पे मामला लंबित पड़ा हुआ है, और जैसे ही सुप्रीम कोट से इस पे कोई फैसला आता है, उसके बाद ही मामला आगे चल पाएगा, और उसके बाद ह यहां जे-जेबी गुर्गाओं में होगा, या सीविय अदालत पंजगुला में होगा, आरोपी जोएना इल पे भी, तो आपको लगता है एक कहावत है कि जस्टिस डिलेड, जस्टिस डिनाइड, तो उसको मान कर चल रहे हैं या यह होप लेकर चल रहे हैं कि भले कितना सम में इतना साफ मदब जिस तरह से सीविय ने तत्परता दिखाई आरोपी को पक्रा सारे सबूत इकठा किये और जिसके बेसिस पे अगर आप देखें तो पिछले तकरीवन 16-18 बाद आरोपी पक्ष ने अदालतों में जमानत के लिए अरजी दाखिल किये जिसमें कि वो मान कि लिए सिर्फ बालिक के तौर पही आपकी बेल सुनेंगे और जब हम बालिक के तौर पही आपकी बेल सुनते हैं तो हमें अभी नहीं लगता कि आपको किसी भी सूरत में बेल दी जाने चाहिए तो कई मौके ऐसे आए हैं, 17-18 मौके आए हैं जहां तो उसकी बेल खारी चुई है, जिसमें उचियादा, मतलब उची नयाले से, मानने सर उची नयाले से, जेजेबी से, शेशन्स कोट से, चारो ही कोटों से उसकी बेल रिजेक्ट ही है, तो हमें उम्मीद तो जरूर है कि न कमबा संगर्स करना बहुत मुश्कल होता है, तो जहां कि हमारे नयाले की यह सोच है कि किसी निर्दोस को सजा नहीं होनी चाहिए, चाहें समय कितना भी लगे, फैसला ऐसा होना चाहिए, मुकदमा ऐसे देखा जाना चाहिए, कि कोई निर्दोस, मतलब दोसी ना करार दिया तो वो अपनी जगह ठीक है लेकिन तूसरी तरफ अदालत को विक्टिम फैमिली की साइट से भी को भी सामने रख के सोचना चाहिए कि उसके लिए ये इतना लंबा संखर्स करपाना मुम्किन है या कहीं न कहीं बीच रास्ते में मतलब तूट कर या अपने आपको मतलब फिर मतलब इस मुकदमे में इस ट्राइल में इस पूरे प्रसीजर को फॉलो कर पाने के लिए सक्षम समझे या और सक्षम हो जाए तो ऐसे जो लीशेरी पर से दीरे दीरे लोगों का विस्वास होता है खास करके वो तपका जिसको पता है कि मैं इतना लंबा संगर्स नहीं कर सक तो ऐसे मामलों में मैं यही चाहूंगा कि न्याय जल्दी हो जल्द से जल्द न्याय मिले ताकि लोगों का विश्वास बना रहे कि आज भी हमारी अधालतों में न्याय समय से और समुचित तोर पर मतलब में इस तीन साल-4 मेने के लंबे अंतराल में कभी कोई प्रेशर आ कि फा grieving क्रमला हमारे बचले के साथ हुँ हमें उसमें जस्टिस चाहिए था अम ने यह क्या सूष निया कि अटिस्टिस hose कर दो कि पूली खी करें कि आइक हो साथ तो खुए झाले में अनुअ आर्च तो चाहे आप ड्रॉलिस के पास है तो हमारी भी यही अपेक्चा थी, CBI डिमांड के पीछे यही रीजन था, कि जो भी आरोपी होगा, चाहे वो सिस्टम में हो, चाहे वो कितना भी पावरफुल हो, कैसा भी हो, उसको मतलब सजा मिलेगी, वो सामने आएगा, तो वो सामने आया है, और CBI के पास है, हमारे पास तो है नहीं कुछ, अब इसमें, CBI अपना काम कर रही है, और अगर आज हम है या आज हम नहीं है, तो भी मुकदमा चलेगा, जो आरोपी हो, उनको सजा मिलेगी, हलांकि जो आपका सवाल था, उसका सीधा सीधा जवाब यह है, कि हम पर आज तक कोई कभी कहीं से प्रेशर नहीं आया है, और साइद फ्यूचर में भी ऐसा कुछ नहीं है, भारत की जनता की बहुत से समयधना ही रही है, प्रिंस के प्रतीवी, आप लोगों की प्रतीवी, तो अंत में क्या कुछ कहना चाहेंगे आप? मैं बस आपको एक लाइन में यह कहना चाहूंगा, यह जवाब दूगा इस पात का, कि अगर, मतलब, जिस तरह की घटना थी, हिंदोस्तान का हर आदमी जिसे इस घटना की पता के पारे में पता चला, आप लोगों के माद्यम से, उसने इसको अपने बच्चे से कनेक्ट कर के देथा, क्योंकि आज, मतलब, हिंदोस्तान के किसी कोने में, किसी भी तबकेक में, कोई ऐसी फैमली नहीं होगी, जिसका बच्चा स्कूल नहीं जाता होगा, और जो इस सोच के साथ बच्चे को स्कूल नहीं भेजता होगा, कि मेरा बच्चा अगले 7 गंटे, 8 गंटे, इस स्कूल में बिदाएगा, वो सुरक्चित है, और सुरक्चित हमें वापस मिलेगा, तो कहीं न कहीं हर लोगों के मन में एक डर जैसा महाल बन गया, वो विस्वास जो था लोगों के मन में, वो तूटा, तो हर प्रिंस की जैसी उमर थी, जिस तरह का मासूमियत सी है कि लोग अपने अपने काम मतलब सब को छोड़ कर मेरे घर के पास होते थे इसकूल पे पुलिस ने इतना मतलब गंभी रूप से लाठी चार्ज किया भीर को इदर उदर करने के लिए लेकिन फिर भी लोग वहां से हटने को तयार ने थे मतलब सब को यह था कि कैसे इस तरह कि कोई घर्टना इसकूल में हो सकती है तो जो आम आदमी का मतलब सहयोग था आम आदमी का गुस्सा था उसके बाद जो मीडिया का सहयोग था जिस तरह से हर न्यूज चैनल ने मतलब इस घर्टना को लोगों के सेंटिमेंट्स को समझा और जिस तरह से इसको चलाया मतलब पर मुक्ता से चलाया जितने इंपोर्टनस इसको दी तो वो कही न कहीं मुझे लगता है वो सहयोग ही था कि मान्य सरवचिनाले अपने आप ही इस मामले की कॉग्निजन्स लेने के लिए तीन दिन बाद तयार थी जब मदालत पहुंचे थे तो इस तरह का न्यूज आ रहा बहुत प्रमुख योगदान रहा है और मैं इसके लिए आप लोगों का बहुत आभारी हूं कि आप लोगों की वज़से ही आज सायर प्रिंस को न्याय मिलने की उमीद है बेसक डिले हो रहा है लेकिन उमीद आज भी जिंदा है तो मैं सब का मतलब तहे दिल से जंधर उसकी कोई गलती नहीं थी उतना चोटा बच्चा हर घर में है हर माता पिता के पास है तो सरकार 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 बोलिये मतलब अदालत बोलिये जो भी है उनसे यह बोलें कि इस पर जल्दी से जल्दी सुनवाई करें उसको न्याय दिलाए और मतलब हर माता पिता को एक के सिक् कि हाँ अगर मेरा बच्चा स्कूल जा रहा है तो वह लौट के आएगा ऐसा नहीं है कि वह लौट के ही ना है तो थोरा तो विश्वास दिलाना पड़ेगा और इसके लिए मतलब अदालत को थोरी का मतलब थोरा कराई से इस पर निर्ने लेना चाहिए आप लोगों को बहुत कि इस देश में जो इंसाफ है वो भले ही कितनी देरी हो जाए उसको मिलने में लेकिन लोगों को विश्वास फिर भी है कि अदालतों पर कि उनको नियाय ज़रूर मिलेगा और इसी आस में आज प्रिंस के माता-पिता इंतजार में है उसी आस में है कि उनके साथ साल के को जिसका कोई दोश नहीं था स्कूल गया था रोजाना की तरह लेकिन फिर कभी लोट कर नहीं आया तो इसी इंतजार में प्रिंस के माता-पिता है कि जल से जल उनको इंसाफ मिलेगा हाला कि तीन साल चार मेने बीच जाने के बाद भी अभी तक कोट में ट्रायल शुरू ही हुआ है और हम भी उम्मीद करते हैं जिस प्रमुकता से हम लोगों ने ये खबर उस समय उठाई थी लोगों के सेंटिमेंट जुड़े थे इस पूरी घटना से तो उम्मीद हम भी यही लगा रहे हैं कि इस मामले में भी जल से जल जो कोट है वो इनसाफ करेगा और हुआ हुआ